नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Winners Education Point पर। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर भी कर सकते हैं। आज हम आपके मध्य एक बहुत ही महत्वपूर्ण पीडीएफ लेकर आए हैं जो कि 135 पेज की पीडीएफ है। मुख्य परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी है। MPPSC मुख्य परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी पीडीएफ मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतों से संबंधित है। paper 1 unit 5 की पीडीएफ है। नए सिलेबस के अकॉर्डिंग ई बुक नोट्स हैं। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के नोट्स हस्तलिखित हमारे चैनल के द्वारा उपलब्ध हैं और इस कॉन्टैक्ट नंबर पर आप करके कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट करके नोट्स परचेस कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर Instamojo के लिंक से भी डायरेक्ट परचेस कर सकते हैं। तो मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतों की जो ये पीडीएफ है आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहेगी। 135 पेज की जो पीडीएफ है इसमें मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतों का वर्णन दिया गया है जो कि आपकी मुख्य परीक्षा के साथ साथ प्रारंभिक परीक्षा के लिए भी उपयोगी है। तो आप बहुत समय से आपको इस पीडीएफ का इंतजार था, तो आपके लंबे समय के इंतजार के बाद हमने इस समय पीडीएफ लॉन्च की है जिसमें आप अपने घर बैठे प्री के साथ साथ मेंस की तैयारी भी कर सकते हैं, समय का सदुपयोग कर सकते हैं एवं प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी भी कर सकते हैं। समाजशास्त्र के नोट्स भी उपलब्ध हैं। इसी के साथ साथ आप यदि चाहें तो कुछ समय लोक प्रशासन के नोट्स भी हमारे चैनल के द्वारा आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। तो सर्वप्रथम आप हमारे पीडीएफ परचेस कर लें और हम देखते हैं आगे इसमें क्या क्या है। इसे कुछ प्रमुख पार्टों को हम देखते हैं जिसे इसमें दिया गया है बुंदेलखंड रियासत। तो बुंदेलखंड की अवस्थिति की यदि हम देखें थ्री मार्कर में तो मध्य प्रदेश के उत्तर भाग में बुंदेलखंड स्थित है। मध्य उच्च भूमि का हिस्सा है बुंदेलखंड। यह पहाड़ी क्षेत्र है, अनेक स्थानों पर कटा फटा है। बुंदेलखंड का नामकरण कैसे पड़ा? तो बुंदेलखंड नाम लंबे समय तक सत्तासीन रहे बुंदेला राजपूत राज्य के नाम पर बुंदेलखंड का नाम पड़ा। यह भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि बुंदेलखंड का नामकरण कैसे हुआ। तो बुंदेलखंड का नाम लंबे समय तक सत्तासीन रहे बुंदेला राजपूत राज्य के नाम पर पड़ा। चंदेल वंश, राजधानी इनकी महोबा प्रसिद्ध बुंदेली वंश है। प्रमुख राजा का नाम यदि देखा जाए तो परमार्दी देव है। प्रसिद्धि स्थापत्य कला का विकास हुआ। खजुराहो के मंदिरों का प्रमुख रूप से उदाहरण देखने को मिलता है कि खजुराहो के जो मंदिर हैं वह चंदेल राजाओं के द्वारा ही निर्मित कराए गए हैं। तो इनकी जो राजधानी थी वह महोबा प्रसिद्ध बुंदेली वंश, प्रमुख राजा परमार्दी देव, प्रसिद्धि स्थापत्य कला का विकास हुआ खजुराहो के मंदिरों का। भौगोलिक रूप से बुंदेलखंड की स्थिति 21 डिग्री अक्षांश उत्तरी अक्षांश से 27 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक एवं 78 डिग्री पूर्वी देशांतर से 81 डिग्री पूर्वी देशांतर तक इसका विस्तार है। बघेली रियासत के बारे में यदि हम जानें तो बघेली रीवा रियासत, इस रियासत की स्थापना व्याघ्र देव ने की थी 1400 ईस्वी में। यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि बघेली रीवा की रियासत का स्थापना कब हुई थी, तो 1400 ईस्वी में हुई थी। क्षेत्र है रीवा व विंध्य पहाड़ी के आसपास का क्षेत्र। इस प्रकार से ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस पीडीएफ में प्राप्त होंगी, तो जल्दी जल्दी आप हमारी मुख्य परीक्षा की पीडीएफ पर परचेस कर सकते हैं। और प्रारंभिक परीक्षा की भी unit 9, unit 10, artificial intelligence, कृषि उत्पाद तकनीक, मानव शरीर संरचना, खाद्य प्रसंस्करण, मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स आदि की पीडीएफ भी आप परचेस कर सकते हैं।
बघेलखंड का भौगोलिक स्वरूप के बारे में देखें तो प्राचीन प्रमुख रियासतें थी मैहर, नागौद, सोहवाल, कोठी, जसो, बरौधा, नईगढ़ी, बर्दी, सिंगरौली, मड़वास आदि और वर्तमान में रीवा संभाग व शहडोल संभाग हैं। यदि देखा जाए तो बंगेल बघेलखंड का जो भौगोलिक स्वरूप है उसमें प्राचीन प्रमुख रियासतों में मैहर, नागौदा, सोहावल, कोठी, जसो, बड़ौदा, नईगढ़ी, बर्दी, सिंगरौली, मड़वास थे एवं वर्तमान में रीवा संभाग व शहडोल संभाग है। बघेलखंड रियासत के अन्य नाम विभिन्न युगों में भिन्न भिन्न शासकों द्वारा शासित होने के कारण अनेक नामों से जाना जाता है। नौवीं से दसवीं शताब्दी में हाडल और बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में भट्टा नाम से जाना जाता था। बघेलखंड रियासत के अन्य नाम थे। दतिया महल की विशेषताओं पर भी हम चर्चा करेंगे। इसे वीर सिंह महल व सतखंड महल भी कहते हैं दतिया महल को। विशेषता इसकी प्रमुख तो यह है कि पहला यह सात मंजिला इमारत है। इसमें दो मंजिल भूमि के नीचे है और पांच मंजिल भूमि के ऊपर है। इसका निर्माण किसी भी लकड़ी और लोहे के बिना पत्थर व ईंटों से किया गया है, भी इसकी प्रमुख विशेषता है। महल की दीवारें खूबसूरत चित्रों से सजी हैं। यह सात मंजिला इमारत बिना किसी धातु या लकड़ी के सहारे खड़ी है। महल की शैली मुगलई व राजपूतानी शैली है। मंदिर के अंदर गणेश मंदिर, दुर्गा मंदिर आदि हैं। इस प्रकार से हमने दतिया महल की विशेषताओं के बारे में जाना कि वीर सिंह महल व सतखंड महल भी कहते हैं। सात मंजिला इमारत है, दो मंजिलें भूमि के नीचे हैं। इसी प्रकार से हमारे हैंड रिटर्न हैंड रिटर्न जो नोट्स हैं इसमें आप आंसर लिखने का पैटर्न भी देख सकते हैं किस प्रकार से मेंस में आंसर राइटिंग की जाती है। दतिया रियासत की अंग्रेजों से सुरक्षात्मक संधि कब हुई? इसका राइट आंसर है पंद्रह मार्च अठारह सौ चार को दतिया रियासत की अंग्रेजों से सुरक्षात्मक संधि हुई थी। वीर सिंह देव का स्थापत्य कला में योगदान, इन्होंने बुंदेली स्थापत्य शैली को प्रोत्साहन दिया, इसलिए वीर सिंह देव का स्थापत्य कला में प्रमुख योगदान देखने को मिलता है। और हम आपको जानकारी दे दें, आप हम Facebook पर, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर, Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram पर ज्वाइन करके आप हमारी महत्वपूर्ण पीडीएफ एवं क्विज आदि भी ज्वाइन कर सकते हैं। जल्दी जल्दी आप हमारे इस रिया मध्य प्रदेश की रियासतों की पीडीएफ को परचेस करें ताकि आप समय रहते अपनी तैयारी कर सकें और वो अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकें प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा दोनों में। साथ ही साथ अभी हमारी इंटरव्यू की सीरीज भी चल रही है, जिसे भी आप हमारे चैनल के माध्यम से देख सकते हैं। और जल्दी जल्दी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करवाएं। होलकरों द्वारा निर्माण की गई प्रमुख छतरी। होलकर शासकों ने स्थापत्य में मंदिरों के साथ शासक वर्ग द्वारा छतरियां भी निर्मित की गई थीं। प्रायः प्रत्येक रियासत का अपना छतरी बाग है। इंदौर छतरी बाग में खंडेराव होलकर, गौतमाबाई, हरिराव होलकर की सुंदर छतरियां हैं। आलमपुर में मल्हार राव होलकर की छतरी है। महेश्वर में घाट के समीप यशवंत राज व कृष्णा यशवंत राव व कृष्णाबाई होलकर द्वारा निर्मित अहिल्याबाई विडोजी होलकर की भी छतरी है।
भानपुरा में यशवंत राव होलकर की छतरी है। इसके अतिरिक्त कृष्णापुरा इंदौर के पास भी होलकरों की छतरियां हैं। इस प्रकार से प्रमुख छतरियों से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं जो कि हमारी पीडीएफ में आपको मिल जाएंगे। होलकरों द्वारा बसाए गए प्रमुख नगरों के बारे में बताएं। होलकर शासक स्थापत्य व नगरी निर्माण में निपुण थे। इनके द्वारा प्रमुख नगर बसाए गए हैं जिनकी जानकारी आपको अगले वीडियो में दी जाएगी। इस प्रकार से आज की इस वीडियो में हमने होलकरों द्वारा निर्माण की गई प्रमुख छतरियां, होलकर द्वारा बुंदेलखंड रियासत, इसकी अवस्थिति, बुंदेलखंड का नामकरण बुंदेलखंड कैसे पड़ा और चंदेल वंश के बारे में भी जाना कि प्रमुख राजा परमार्दी देव थे। प्रसिद्धि स्थापत्य कला का विकास हुआ खजुराहो के मंदिरों से, साथ ही साथ भौगोलिक अक्षांश एवं देशांतर के बारे में भी जाना। बघेली रियासत, बघेली रीवा रियासत, इस रियासत की स्थापना व्याघ्र देव ने चौदह सौ ईस्वी में की थी। रीवा व विंध्य पहाड़ी के आसपास का क्षेत्र है और प्राचीन रियासत मैहर, नागौदा, सुहावल, कोठी, जसो, बड़ौदा, नईगढ़ी, बर्दी, सिंगरौली, मड़वास आदि थे। वर्तमान में रीवा एवं शहडोल संभाग हैं। बघेलखंड रियासत के अन्य नाम विभिन्न युगों में भिन्न भिन्न शासकों द्वारा इसके नाम स्थापित किए गए हैं। और यहाँ पर आपको बता दें, यदि आप अपने घर बैठे अपनी सफलता सुनिश्चित करना चाहते हैं, आपदा को अवसर में बदलना चाहते हैं, अपनी तैयारी निरंतर जारी रखना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो निरंतर देखते रहें, जिससे आपकी घर बैठे तैयारी भी होती रहेगी और पीडीएफ परचेस करेंगे तो आप निरंतर रूप से अपनी सफलता को प्राप्त करते जाएंगे। क्योंकि हमारे जो नोट्स हैं हैंड रिटन से टॉपर्स के द्वारा बनाए गए हैं, टू दी पॉइंट नोट्स हैं और हमें समय समय पर टॉपर्स का निर्देशन मिलता रहता है, जो कि आपके प्रोत्साहन के लिए भी उपयोगी है। दतिया महल की विशेषताओं को भी हम देख चुके हैं कि महल की दीवारें खूबसूरत चित्रों से सजी हुई हैं। यह सात मंजिला इमारत बिना किसी धातु या लकड़ी के सहारे खड़ी है। महल की शैली मुगलई व राजपुतानी शैली है। मंदिर के अंदर गणेश मंदिर, दुर्गा मंदिर आदि हैं। दतिया रियासतों व अंग्रेजों से सुरक्षात्मक संधि पंद्रह मार्च उन्नीस अठारह सौ चार को हुई थी। इस प्रकार से इस वीडियो में महत्वपूर्ण जानकारी के साथ देखा और आपसे एक बार पुनः निवेदन करते हैं, जल्दी जल्दी आप हमारे पीडीएफ परचेस करें। मात्र डेढ़ सौ रुपये में आप यह पीडीएफ परचेस कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है सत्तर सड़सठ बानवे चौंतीस दस, इस पर संपर्क करके भी आप प्राप्त कर सकते हैं या डायरेक्ट Instamojo से पर परचेस कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए।